Hello everyone, welcome to my top five apps of the week. सबसे पहला जो एप्लीकेशन है वो है FlyperLink. FlyperLink एक बहुत ही यूजफुल एप्लीकेशन है। अगर आप काफ़ी सारी चीज़ें एक टाइम पे करते हैं, यानी कि अगर आप यूट्यूब देखते हैं या फिर अगर आप जीमेल अपना यूज़ कर रहे हैं या आप व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको उसी एप्लीकेशन के विदिन अगर कोई लिंक आ जाती है और आपको वो लिंक ओपन करना रहता है तो आपको वो एक पर्टिकुलर ब्राउजर में लेके चला जाता है, फिर आपको उस एप्लीकेशन को छोड़ के आपको उस लिंक में जाना पड़ता है। यहाँ पे FlyperLink का एक बहुत ही अच्छा सिस्टम है। आपको एक जो है वो मैं कहूँगा एक छोटा सा नोटिफिकेशन साइड में आप बाहर दे देता है, जहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके का आप जो वो उसी लिंक को उसी एप्लीकेशन के अंदर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई भी लिंक आती है किसी भी एप्लीकेशन के अंदर, जब भी आप उस लिंक पे प्रेस करते हैं तो वो इस तरीके का एक फ्लोटिंग बार में आ जाता है। अब यहाँ पे आप जो वो उस लिंक को इस तरीके से यूज कर सकते हैं और उसके बाद जब भी आपको उसको बंद करना है आप यहाँ पे इस तरीके से टैप करेंगे तो यहाँ पे जो वो मिनिमाइज हो जाएगा। इससे क्या होगा कि आपका टाइम भी बचेगा और यहाँ पे आप दूसरे भी काम यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हैं और साथ में आप कोई भी लिंक जो वो आसानी से इस तरीके से ओपन करके उसको जो वो यूज कर सकते हैं। दूसरा जो एप्लीकेशन है वो है minimalist wallpapers. Minimalist wallpapers एक बहुत ही यूनिक एप्लीकेशन है। आपको बहुत सारे यूनिक वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप के आपको डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे इनके पास कैटेगरी से आप देखेंगे बहुत ही बहुत ही ब्यूटीफुल टाइप का आपको यहाँ पे जो वॉलपेपर्स मिलते हैं। सुपर हीरो से लेके इंस्पिरेशन से लेके आपको कैटेगरी वाइज मिल जाती है। आप इस तरीके अगर मैं यहाँ पे सेटिंग्स में जाता हूँ, कैटेगरीज में अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो आप देखेंगे आपको बहुत सारे कैटेगरीज भी मिल जाती है, म्यूजिक, मूवीज, पोकेमॉन्स और स्पेस, स्पोर्ट्स, व्हीकल। लेकिन खासियत इस एप्लीकेशन की मुझे ये लगी है कि यहाँ पे इस एप्लीकेशन में आपको बहुत बहुत डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर्स मिलते हैं, तो शायद से आपको किसी दूसरे एप्लीकेशन में देखने को मिल सकता है। अगर आपको अपने वॉलपेपर्स एक यूनिक वे में सेट करना है तो मेरे हिसाब से ये एप्लीकेशन आप लोगों के लिए one of the best application है। तीसरा जो एप्लीकेशन है वो है गिफी। अगर आप व्हाट्सअप यूज करते हैं तो आपको पता होगा आपको काफी सारे GIF images आते हैं, GIF, GIF आप जो भी कहिए। यहाँ पे आपको पता है कि व्हाट्सअप पे अब ये काफी ज्यादा चल रहा है, काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है। आपको नहीं पता ये लोग कहाँ से सेंड करते हैं, कहाँ से इसको डाउनलोड करते हैं, तो गिफी एप्लीकेशन एक one of the best application है जो आपको GIF images download करने का मौका देता है, जो कि टोटली फ्री है। यहाँ पे आप देखेंगे आपको काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। इसके अंदर अगर आप देखेंगे राइट में स्वाइप करते हैं आपको कैटेगरी वाइज भी मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल अगर हमें कोई एक गिफी इमेज चाहिए यहाँ पे इस तरीके से, तो आप देखेंगे कुछ इस टाइप के आपको गिफी इमेजेस मिलते हैं। फिर नीचे की तरफ आपको ऑप्शंस आते हैं, आपको जहां पे भी भेजना है आप डायरेक्टली यहाँ से आके उसको जो वो शेयर कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि व्हाट्सएप में फ्यूचर में एक ऐसा अपडेट आ रहा है जहाँ पे विद इन व्हाट्सएप ही अगर आप सर्च GIF करते हैं अपने चैट में जाके तो आपको यही एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और इसी के जरिए आप जो वो यहाँ पे से जो GIF images भेज सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन अगर आप व्हाट्सएप यूज करते हैं, अगर आपको ये इस टाइप के GIPHY images भेजना है तो ये एप्लीकेशन जाइए और इसको जो वो यूज करिए। चौथा जो एप्लीकेशन है वो है ACDisplay.
अगर आपको अपने मोबाइल के नोटिफिकेशन एक डिसेंट वे में दिखाना है तो मेरे हिसाब से ये आप लोगों के लिए एक बहुत ही सिंपल और डिसेंट एप्लीकेशन है। अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं आपको एक टेस्ट नोटिफिकेशन बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे सेंड टेस्ट नोटिफिकेशन करता हूँ तो अगर आपका फोन लॉक स्क्रीन मोड में रहता है तो आपको कुछ इस तरीके के नोटिफिकेशन आएगा और आपको इस वे में दिखाई देगा। यहाँ पे आपको देखेंगे तो इस तरीके से नोटिफिकेशन आप अगर आप उसको प्रेस एंड होल्ड करते हैं, ऊपर की तरफ अगर आप जाते हैं तो उसको आपको उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में लेके जाएगा जिसकी नोटिफिकेशन आपको आती है, और नीचे की तरफ अगर आप करते हो तो इस तरीके से वो डिसमिस हो जाता है। साथ में आपको यहाँ पे अगर देखते हो तो आपको टाइम और डेट भी नीचे की तरफ दिखा देता है। अच्छी बात यह है कि अगर आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाते हैं तो आप उसको अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं। जी आपको कैसे लॉक स्क्रीन को डिसाइड करना है, आप यहाँ पे आके उसको जो वो चेंज कर सकते हैं। आपको एक्टिव मोड, आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन को आपको किस तरीके से शो करना है, आप ये सारी चीजें आपको कैसा इंटरफेस चाहिए आप ये भी जो इसके अंदर आके चेंज कर सकते हैं। फाइनल जो एप्लीकेशन है वो है tictures. tictures क्या करता है कि आप अगर व्हाट्सअप यूज करते होंगे ज्यादातर तो ये व्हाट्सअप के लिए ही काम आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इस तरीके के आप कुछ टेक्स्ट डिजाइन के यहाँ पे जो वो आप भेज सकते हैं, जैसे कि हम स्माइलीज वगैरह भेजते हैं आपको तो याद होगा, लेकिन यहाँ पे आप इस तरीके के जो वो आर्ट एंड पिक्चर्स जो वो भेज सकते हैं, जो कि मुझे काफी कूल लगता है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे काफी सारे एनिमल्स मिल रहे हैं आपको इस तरीके के, आप देखेंगे ये डिजाइन सारे जो वो काफी अच्छे जो हैंडमेड है। आप यहाँ पे इस तरीके से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको जिसको व्हाट्सएप पे भेजना है आप यहाँ पे बस उसको सिंपली टेक्स्ट कर सकते हैं, यहाँ पे टैप कर सकते हैं और कस्टमाइज टेक्सचर में करता हूँ तो यहाँ पे आप अपने टेक्स्ट भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं हाई लिखता हूँ तो यहाँ पे ऊपर की तरफ टेक्स्ट जाता है, बॉटम टेक्स्ट में डालता हूँ हाई लिखता हूँ तो नीचे की तरफ बॉटम में जो वो चला जाता है। आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज मिलता है, आप देखेंगे इस तरीके के आपको मिलते हैं लव, सैड, स्कैड, और यहाँ पे आप अब इस एप्लीकेशन के जरिए ही व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं, जो मेरे सबसे काफी कूल है। लोगों को लगेगा कि आपने खुद अपने हाथ से जो वो बनाया है। तो बस दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरे आज के टॉप फाइव एप्लीकेशंस पसंद आएंगे। अगर आपको पसंद आते तो आप जरूर से इस वीडियो को लाइक करें। मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए एवरी वीक ऐसे ही यूजफुल एप्लीकेशंस लाता रहूंगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.